चलिए दोस्तों आगे बढ़ा जाए तो हम कह रहे हैं भाई आज हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट चैप्टर की जिसका नाम है BRANCH ACCOUNTING। क्या होता है BRANCH ACCOUNTING और क्यों इतना महत्वपूर्ण है, जो हमने आज के लेक्चर के स्टार्टिंग में कहा कि आज तो बहुत मजा आने वाला है। BRANCH ACCOUNTING ऐसा चैप्टर जिससे बच्चे थर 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 कांपते रहते हैं, पता नहीं क्यों कांपा है, मानो तो पता नहीं क्यों कांपा भाई। चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको डर लगे, प्रोवाइडेड सही अप्रोच से चैप्टर को हम करें तो हम बहुत ही नॉर्मल मैनर में जैसे हर चैप्टर को करते हैं वैसे करेंगे और किसी प्रकार का डाउट आपको आने नहीं देंगे। ब्रांच का मतलब क्या होता है? ब्रांच जब भी वर्ड बोलते हैं तो हमारे माइंड में एक हेड ऑफिस प्री सपोज होना चाहिए, because ब्रांच तभी एग्जिस्ट कर सकता है जब हेड ऑफिस हो। अगर हेड ऑफिस नहीं तो ब्रांच नहीं हो सकता, because एक बड़ा ऑफिस है जिसके अंदर कुछ ब्रांचेस हो सकती हैं। जैसे कि मैं कहता हूं मेरा पुणे में हेड ऑफिस है, मैं किस चीज का बिजनेस करता हूं, तो मैंने एक ब्रांच ओपन कर दिया चंडीगढ़ में, मुंबई में, दिल्ली में, उन सभी ब्रांचेस को हम कंट्रोल करते हैं। तो मैं एज अ हेड ऑफिस अपनी ब्रांचेस पर कंट्रोल रखने के लिए हर ब्रांच का प्रॉफिट लॉस देखना चाहता हूं। जैसे कि डिपार्टमेंट चैप्टर में कहा जाता है you need to identify कौन सा डिपार्टमेंट परफॉर्मिंग है, कौन सा डिपार्टमेंट नॉन परफॉर्मिंग है। जो नॉन परफॉर्मिंग होता है मतलब नॉन प्रॉफिटेबल है या कम प्रॉफिट वाला है, उसको आप कोशिश करते हैं कन्वर्ट करने की प्रॉफिट में, और अगर ऐसा ना हो पाए तो आपको एक हार्ड डिसीजन लेना पड़ता है उस डिपार्टमेंट को बंद करने का। मतलब मेन एम क्या था वहां पर, हम डिपार्टमेंट के ऊपर कंट्रोल रखना चाह रहे थे, डिपार्टमेंट का प्रॉफिट लॉस देखना चाह रहे थे। सेम वे में हेड ऑफिस जब इतनी सारी ब्रांचेस का ऑपरेट करता है तो हेड ऑफिस भी ये जानना चाहता है कि कौन सी ब्रांच किस तरह से अपना वर्किंग कर रही है और किस ब्रांच में हमें प्रॉफिट हो रहा है, किसमें कम प्रॉफिट, किसमें ज्यादा प्रॉफिट है, किसमें लॉस हो रहा है। लेकिन फिर भी डिपार्टमेंट और ब्रांच सेम नहीं होते। मेन रीजन सबसे बड़ा होता है कि जब भी हम डिपार्टमेंट वर्ड बोलते हैं, जैसे हमने एग्जांपल लिया था लाइफस्टाइल शॉपिंग मॉल में जाते हैं, आइकॉनिक, तो इन सब के अंदर क्या होता है, काफी सारे जो है तरह तरह के डिफरेंट सामान होते हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं जो कि उसी जगह पर एग्जिस्ट करते हैं। जैसे कि आप बिग बाजार चले गए, आप डी मार्ट चले गए, आप विशाल मेगा मार्ट चले गए, तो वहां पर आपको क्या मिलेगा, एक ही और एक ही फिजिकल स्पेस के अंदर एरियाज डिमार्केट किए होंगे, मतलब लोकेशन एक ही है ज्योग्राफिकली। ब्रांच में ऐसा नहीं होता, ब्रांच हेड ऑफिस के पास एग्जिस्ट नहीं करती, ब्रांच हेड ऑफिस से दूर होती है और कई बार तो कई केसेस में तो दूसरी कंट्री में होती है। हो सकता है इंडिया में हेड ऑफिस है लेकिन ब्रांच जो है वो दूसरी कंट्री में है। तो इसके अलावा भी कुछ छोटे मोटे रीजन रहते हैं, वो बाद में देखेंगे। लेकिन हाँ, मेन बात क्या आ गई कि हेड ऑफिस जो है वो ब्रांच का प्रॉफिट लॉस चेक करना चाहता है कि ब्रांच का प्रॉफिट लॉस कितना है और उस पर एक कंट्रोल मेंटेन करना चाहता है, इसलिए ब्रांच से संबंधित अकाउंट जो है बनाए जाते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर BRANCH ACCOUNTING के अंदर मेनली हम सीखेंगे कि ब्रांच के प्रॉफिट्स किस तरह से निकालते हैं हेड ऑफिस और किस तरह से अकाउंटिंग एस्पेक्ट जो है हमारे रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, देर किस गलती हैगी है, आप तो तैयार बैठे हैं। लो भाई चैप्टर लिखिए, नवा नवा पेज कड़ लो ते हेडिंग पा दो, BRANCH ACCOUNTING means accounting for the branches. प्यार बिना चैन कहाँ रे।
कुछ बेसिक्स की बात हो जाए, कुछ थ्योरेटिकल एस्पेक्ट, कुछ बेसिक इंट्रोडक्शंस एंड ऑल, और उसके बाद जो है प्रैक्टिकल पार्ट पर चलेंगे। कॉन्सेप्ट वन में सीख रहे हैं basics, nature of branch. Nature मतलब मीनिंग नेचर कर रहे हैं तो लिख रहे हैं अब ब्रांच लिखेंगे साथ साथ, a branch can be described as, a branch can be described as any establishment, any establishment carrying on either the same or substantially same activity, carrying on either the same या तो एब्सोल्युटली सेम या सब्सटेंशियली सेम, मतलब मेजर पार्ट सेम है, substantially same activity as that carried on by the, as that carried on by the head office of company, carried on by the head office, that's enough. मान लीजिए मैं सेकंड हार्ड, सेकंड हैंड कार्स का बिजनेस करता हूं, तो मेरा मेन ऑफिस पुणे में है, मैंने एक चंडीगढ़ ओपन कर दिया, एक दिल्ली, एक मुंबई। तो जो दिल्ली वाले हैं, चंडीगढ़ वाले हैं, मुंबई वाले हैं, वो भी सेम ही काम कर रहे हैं, सेकंड हैंड कार में डील करते हैं। लेकिन जो दिल्ली वाला है वो ब्रांच कहती है सर हमारे यहाँ ना टू व्हीलर्स का ही बहुत काम है, तो वो वाली ब्रांच एडिशनली कार्स के साथ साथ सेकंड हैंड टू व्हीलर का भी कर रही है, मतलब बाइक एक्सेट्रा का भी सेल परचेज सेकंड हैंड वहां पर हो रहा है। तो nature of business almost same होगा, जबकि डिपार्टमेंट में ऐसा नहीं होता, हर डिपार्टमेंट अपनी अपनी तरह का काम करता है, राइट। लिखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, मतलब नेचर में ही लिख रहे हैं। The concept of a branch means, the concept of a branch means existence of a head office. Head office का मतलब होता है that is principal place of business, that is principal place of business, full stop. So there can't be a branch, there can't be a branch without the head office. There can't be a branch without the head office. ठीक है जी, ये हमारा हो गया नेचर ऑफ ब्रांच, देख लिए कैसे होता है। दूसरा हेड लिख रहे हैं कॉन्सेप्ट वन बेसिक्स के अंदर, branch accounts versus departmental accounts. Branch account versus departmental account, theory के लिए एग्जाम में branch versus department. Serial number, basis of distinction, branch accounts and departmental accounts. मेरे संग संग लिखते रहेंगे दोस्तों, मोरे संग संग लिखते रहेंगे दोस्तों। Number one, number one, number one, physical location. Number one लिख रहे हैं जी physical location. First point branch में लिख रहे हैं, branch is situated away from the head office and sometimes in a different country, and sometimes in a different country. Branch is situated away, दूर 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 के ऊपर गाना भी था, कोई तो था आतिफ असलम का, ये दूरियाँ। Branch is situated away from the head office and sometimes in a different country, जबकि डिपार्टमेंट एक ही जगह पर होते हैं। लिखेंगे जी the departments are situated at, departments are situated at one place, एक ही जगह पर होते हैं।
नंबर दो ही, नंबर दो ही मेंटेनेंस ऑफ अकाउंट्स। डिपार्टमेंट्स क्योंकि एक ही जगह पर है वहां तो एक ही जगह पर होंगे, लेकिन ब्रांच के केस में हेड ऑफिस यूजुअली मेंटेन करते हैं, लेकिन ब्रांच भी रख सकती है। लिखेंगे maintenance of accounts, branch accounts may be maintained, branch accounts may be maintained either at branch or at head office. Branch accounts may be maintained either at branch or at head office. दूसरी तरफ लिखेंगे डिपार्टमेंटल अकाउंट्स, क्योंकि ज्योग्राफिकल लोकेशन एक ही है वहां, तो departmental accounts are maintained at, departmental accounts are maintained at one place only. Departmental accounts are maintained at one place only. ये हो गया जी फॉर मेंटेनेंस ऑफ अकाउंट्स। दूसरा पॉइंट हमारा एंड हुआ डिफरेंस का। तीसरा point, allocation of common expenses. याद है आपको जब हम ब्रांच सॉरी डिपार्टमेंट चैप्टर करते हैं तो वहां पर एक डिफरेंट टाइप का हमारे सामने चैलेंज आता है, कॉमन एक्सपेंसेस। मतलब कुछ ऐसा खर्चा होता है जो कि पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए और हमें डिपार्टमेंट वाइज बांटना पड़ता है, तो वो एक बड़ा चैलेंज होता है। कई बार तो सीधा सीधा पता होता है, लेकिन कई बार हम डिफरेंट डिफरेंट बेसिस के हिसाब से बांटते हैं। अब बेस के हिसाब से बांट तो दिया, लेकिन उसका मतलब नहीं कि बिल्कुल वो एक्यूरेट है। ब्रांच के केस में ऐसा दिक्कत आता नहीं, क्योंकि हर ब्रांच जो है दूर दूर सिचुएटेड है, हर ब्रांच के अपने खर्चे होते हैं, वहां कोई कॉमन एक्सपेंडिचर यूजुअली होता ही नहीं है। लिखेंगे जी as the expenses of, as the expenses of each branch can be, as the expenses of each branch can be separately identified, so there doesn't arise, so there doesn't arise any problem of allocation. So there doesn't arise any problem of allocation. लिखेंगे <coughs> द कॉमन एक्सपेंसेस डिपार्टमेंट वाले में लिख रहे हैं, the common expenses are, common expenses are distributed amongst the departments, common expenses are distributed amongst the departments on, on some equitable basis, on some equitable basis, मतलब केस टू केस डिपेंड करता है। जैसे रेंट है फ्लोर एरिया के बेस पे बांट दिया, लाइटिंग है लाइट पॉइंट के बेस पे बांट दिया, कैरेज इनवर्ड है परचेज के रेशो में बांट दिया, कैरेज आउटवर्ड है सेल के रेशो में बांट दिया। तो इक्विटेबल बेस के हिसाब से खर्चों को बांटते रहते हैं। पॉइंट नंबर चार पर आ गए, रिकॉन्सिलिएशन ऑफ अकाउंट्स। ये क्या चक्कर है रिकॉन्सिलिएशन ऑफ अकाउंट्स? सर ये तो बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट में सुना है या कॉस्ट अकाउंटिंग में सुना है सर, चैप्टर होता है reconciliation of cost and financial account. Sir ये क्या है? सुनो ध्यान से, डिपार्टमेंट वाले में तो एक ही जगह पर रिकॉर्ड मेंटेन होते हैं, रिकंसिलिएशन की बात सिर्फ तब उठती है अगर एक ही चीज के आप दो जगह रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं। डिपार्टमेंट में तो ये दिक्कत है ही नहीं। ब्रांच में भी हमने क्या था, ऑप्शन होती है आइदर एट ब्रांच और एट एचओ हेड ऑफिस। मैं हेड ऑफिस को एचओ एचओ बोलूंगा तो समझ जाना हेड ऑफिस बोल रहा हूँ। डिपार्टमेंट तो रिकंसिलिएशन की दिक्कत आती नहीं। अभी थोड़ा सा जब चैप्टर में आगे जाएंगे मैं आपको बताऊंगा, बट जो ब्रांच होती है ना दो टाइप की होती है, डिपार्टमेंट सॉरी डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट ब्रांच। डिपेंडेंट जैसा कि नाम से क्लियर है, डिपेंडेंट जैसे बच्चा होता है ना, छोटा होता है, डिपेंडेंट होता है पेरेंट्स के ऊपर, पेरेंट्स ही उसको सब बताते हैं, पेरेंट्स ही उसका ध्यान रखते हैं, तो डिपेंडेंट ब्रांच। डिपेंडेंट ब्रांच बेचारी अपने रिकॉर्ड रख नहीं पाती, तो हेड ऑफिस उसके रिकॉर्ड रखता है। हेड ऑफिस कहता है तुमसे नहीं रखे जाएंगे, तुम छोटे हो, मैं तुम्हारे रिकॉर्ड मेंटेन करूं। तो एक ही जगह पर रिकॉर्ड मेंटेन होते हैं डिपेंडेंट ब्रांच के, वहां रिको की प्रॉब्लम नहीं आती रिकंसिलिएशन की। लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाता है, बच्चा कहता है अब मैं इंडिपेंडेंट हूं, मेरा ध्यान मत रखो, मैं अपना खुद ध्यान रख लूंगा। तो ब्रांच भी क्या है, ब्रांच बड़ी ब्रांच होगी, ब्रांच कहती है मैं इंडिपेंडेंट हूं, मैं अपना ध्यान खुद रख सकती हूं। तो ब्रांच भी अपने पास रिकॉर्ड रख रही है हर एक चीज का, और हेड ऑफिस भी अपने पास रिकॉर्ड रख रहा है ब्रांच का। तो यार at the end of year जब आप फाइनल अकाउंट्स बनाओगे तो जितना ब्रांच के पास प्रॉफिट आ रहा है उतना ही हेड ऑफिस के पास भी आना चाहिए ब्रांच का प्रॉफिट। मान लो मेरी दिल्ली में एक ब्रांच है, इंडिपेंडेंट है, दिल्ली वालों ने अपना प्रॉफिट निकाला, कह रहे पुणे वालों हेड ऑफिस हमारा ये प्रॉफिट है, तो पुणे वाले हेड ऑफिस में भी तो दिल्ली ब्रांच का सेम ही अमाउंट आना चाहिए। तो रिकंसिलिएशन की जरूरत पड़ती, <coughs> पड़ती है in the case of independent branch, क्योंकि वहां पर dual set of record maintain किए जाते हैं। आइए लिखते हैं रिकंसिलिएशन ऑफ अकाउंट में next point, reconciliation of head office accounts and branch accounts is necessary is necessary when the branch when the branch also maintains independent accounting records. When the branch also maintains independent accounting records. ठीक है ना, और बगल में लिख देंगे the problem of reconciliation of accounts doesn't arise. The problem of reconciliation of accounts doesn't arise. ये प्रॉब्लम फॉल नहीं करती, प्रॉब्लम अराइज नहीं होती, क्योंकि सारे रिकॉर्ड्स एक ही जगह पर मेंटेन किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आ गया, conversion of foreign currency. Sir ये फॉरेन करेंसी कहां से आ गया बीच में? आपको याद है मैंने आपको कहा था it is very much possible कि ब्रांच जो है वो फॉरेन में हो आपकी, तो जब आपका ईयर एंड होगा आप फॉरेन वाली ब्रांच की फिगर्स को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करोगे, टोटल प्रॉफिट लॉस निकालोगे, बिकॉज इंडिया के रूल्स के हिसाब से आपको ये चीज करनी पड़ेगी। जबकि डिपार्टमेंट तो एक ही जगह पर होता है, तो अगर मेरा हेड ऑफिस इंडिया में तो डिपार्टमेंट भी इंडिया में ही होगा, डिपार्टमेंट फॉरेन में हो ही नहीं सकता। अगर डिपार्टमेंट फॉरेन में मतलब पूरा बिजनेस फॉरेन में है, फिर तो आप इंडिया में अकाउंटिंग कर ही क्यों रहे हो? इंडिया में अकाउंटिंग तभी करेंगे ना अगर बिजनेस का कोई छोटा सा कनेक्शन तो इंडिया से हो। और अगर डिपार्टमेंट केस में अगर आपका बिजनेस यहाँ है तो डिपार्टमेंट यही होगा, फॉरेन में नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो फॉरेन करेंसी की कन्वर्जन वाली जो पॉइंट है वो कहां राइज होता है? Only in the case of branch, not in the case of department. लिखेंगे जी, if there is a foreign branch, if there is a foreign branch, then conversion of foreign currency figures into, into Indian currency is required. If there is a foreign branch, then conversion of foreign currency figures into Indian currency is required, comma, at the time of Finalisation of accounts, जब ईयर एंड होता है अकाउंट्स फाइनलाइज करने होते हैं उस वक्त। The problem of conversion of foreign currency figures, the problem of conversion of foreign currency figures don't arise. Department में ये दिक्कत अराइज ही नहीं होती क्योंकि वहां पर फॉरेन की कोई बातचीत ही नहीं है, वहां पर मात्र बातचीत है तो इंडिया, वतन मेरा इंडिया, सजन मेरा इंडिया, टाणंग टडंग डंग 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 टाणंग टणंग डंग डंग डंग। ये दुनिया डिग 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 एक दुल्हन डिग डिग डिग, ये दुनिया एक दुल्हन दुल्हन, ये माथे की बिंदिया, डुंग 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 डुंग, ला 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 ला, तरा मुंडे भंगड़ा पाउंदे ते कुड़ियां गिद्धा पामन, नच नच के जश्न मनांदे। ठीक है जी, यहां तक हो गया। आगे बढ़ते हैं चैप्टर में। चलिए जी, चैप्टर का एरिया कितना है उसे फिक्स कर रहे हैं। BRANCH ACCOUNTING चैप्टर के अंदर हमारा कवरेज क्या रहने वाला है, तो पूरे चित्र के द्वारा हम ये चीज को देख रहे हैं। कवरेज इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले लिखेंगे यहाँ इनलैंड ब्रांच, मतलब ब्रांच भारत में है, तो दूसरी तरफ लिखना है foreign branch, means the branch is in the other country, foreign branch. Inland branch के अंदर, इनलैंड ब्रांच के अंदर अपने पास दो हेड आ रहे हैं, डिपेंडेंट ब्रांच और इनडिपेंडेंट ब्रांच। लिखते रहेंगे आराम से, फिर समझते हैं। डिपेंडेंट ब्रांच, इंडिपेंडेंट ब्रांच। जैसा मैंने कहा ब्रांच दो टाइप के हो सकते हैं, छोटी है डिपेंडेंट है, बड़ी है हम अपना ध्यान खुद रख सकते हैं तो वो इंडिपेंडेंट ब्रांच हो गया।
फॉरेन ब्रांच के अंदर further there can be two bifurcation, one is integral foreign operation, integral foreign operation जिसको शॉर्ट फॉर्म में ईफो के नाम से बुलाया जाता है, ईफो, और दूसरा है non integral foreign operation, non integral foreign operation जिसको बोला जाता है NIFO. Integral foreign operation IFO, non integral foreign operation NIFO. ये क्या होते हैं वो तभी बात करेंगे जब चैप्टर के अंत में पहुंचेंगे, जब फॉरेन ब्रांच की बात करेंगे। इनलैंड ब्रांच वाली साइड वापस आ जाओ। डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट कब बोलते हैं, डिपेंडेंट कब बोला जाता है? If the accounting records are kept at head office. तो डिपेंडेंट है, इनके सारे रिकॉर्ड्स कौन मेंटेन करता है? Head office. Accounting records are kept at head office. Independent के नीचे लिखेंगे branch itself maintains, branch itself maintains its independent accounting records. Branch itself maintains its independent accounting records. उसके बाद बारी आई, ठीक है, इतना यहां तक समझ लिया। डिपेंडेंट ब्रांच का मतलब है जहां पर हेड ऑफिस सारे रिकॉर्ड मेंटेन करेगा, और इंडिपेंडेंट का मतलब है जहां पर ब्रांच कहती है हम अपना ध्यान खुद रख सकते हैं, तो ब्रांच मेजरली सारे रिकॉर्ड्स अपने पास ही मेंटेन करती है। डिपेंडेंट ब्रांच के अंतर्गत, डिपेंडेंट ब्रांच के अंतर्गत मेन एरिया जो है सबसे ज्यादा जिसमें समय लगता है that is dependent branch. Dependent branch के अंदर लिख रहे हैं गुड्स आर, ये ऐसे लिखते हैं, goods are invoiced at cost price और इनवॉइस प्राइस। दो चीजें आ रही हैं, फर्दर ध्यान से देखेगा डिपेंडेंट के अंदर। और दूसरी तरफ लिख रहे हैं goods are invoiced at wholesale price.
जब गुड्स कॉस्ट या इनवॉइस प्राइस पर जा रहे हैं तो तीन मेथड हमारे सामने आते हैं mainly. One is debtors method, one is debtors method, the number two is final accounts method, number two is final accounts method and number three is stock and debtors method. अगर एचओ ब्रांच को गुड्स भेज रहा है, ब्रांच क्या डिपेंडेंट है, एचओ के ऊपर डिपेंडेंट है, तुम सामान भेजोगे तो बेच देंगे, तुम सामान नहीं भेजोगे तो नहीं बेचेंगे, तो हेड ऑफिस को सामान भेजना पड़ता है। जब हेड ऑफिस सामान भेजता है तो एचओ के पास दो ऑप्शन होती है, या तो कॉस्ट प्राइस पर भेजूं या इनवॉइस प्राइस पर भेजूं। मैं बताऊंगा अभी इनवॉइस प्राइस का मतलब डिटेल में, अभी सिर्फ वर्ड याद रख लो, कॉस्ट या इनवॉइस प्राइस। उस केस में तीन मेथड ऐसे हैं जिससे प्रॉफिट निकाला जा सकता है, आंसर तीनों से सेम आएगा। Profit of the branch shall be same as per all the methods. अब जैसे मैं लाइन लिखता हूं तो बच्चे कहते हैं अरे क्या बात है सर, मतलब तीनों में से हमें कोई भी एक मेथड समझ में आ गया तो बस बल्ले बल्ले हो गया, क्योंकि हमें प्रॉफिट निकालना है और प्रॉफिट तो तीनों में से किसी से भी कर लो सेम ही आएगा। जी नहीं, ऐसा नहीं कि किसी एक को सीखना है। एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है वो बकायदा लिखता है कि कौन से मेथड से आपको करना है, डेटर मेथड से करना है, फाइनल अकाउंट से करना है या स्टॉक एंड डेटर से करना है। डेटर्स मेथड और स्टॉक एंड डेटर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फाइनल अकाउंट्स मेथड इंपॉर्टेंट नहीं है। हम सीखेंगे जरूर, लेकिन एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी ना के बराबर होती है। अगर हेड ऑफिस गुड्स इनवॉइस करता है होलसेल प्राइस पर तो कौन सा मेथड लगता है? इस सिचुएशन में लगता है होलसेल प्राइस मेथड। इस सिचुएशन में जो मेथड लगता है उसे बोलते हैं होलसेल प्राइस मेथड। तो ये हमारे चैप्टर की बाउंड्री है। सबसे पहले हम डिपेंडेंट ब्रांच स्टार्ट करेंगे जिसमें डेटर्स मेथड, इसी हायरार्की में चैप्टर करेंगे। सबसे पहले डेटर मेथड सीखेंगे, फिर फाइनल अकाउंट्स मेथड, फिर स्टॉक एंड डेटर मेथड, फिर आएगा होलसेल प्राइस मेथड। उसके बाद हमारा फोकस शिफ्ट होगा इंडिपेंडेंट ब्रांच पर और अंत में हम पहुंच जाएंगे फॉरेन ब्रांच, जहां ई फोर नीफो की बातचीत हमें करनी है। तो ये पूरे चैप्टर की बाउंड्री है, इतनी चीज नोट कर लीजिए।
चलिए जी, हम इस चैप्टर में बढ़ते हैं आगे, मेन बात पर आते हैं। सबसे पहले मैंने क्या कहा था, डेटर्स मेथड की बात करेंगे। कॉन्सेप्ट वन में हमने सारे बेसिक सीख लिए चैप्टर के, क्या होता है ब्रांच, क्यों होता है, एक्सेट्रा। कॉन्सेप्ट टू, कॉन्सेप्ट टू लिखिए जी, मेन बातचीत स्टार्ट कर रहे हैं। Dependent branch debtors method, dependent branch debtors method. Debtors method क्या कहते हैं मेथड? मैंने एक चीज बोल दी कि डिपेंडेंट ब्रांच में when the goods are being invoiced at cost और इनवॉइस प्राइस, तीन मेथड हैं, debtors method, final accounts method, stock and debtor method. सबसे पहले सीख रहे हैं डेटर मेथड, फिर आएंगे फाइनल ACCOUNTS मेथड पर और लास्ट में स्टॉक एंड डेटर मेथड करेंगे। प्रॉफिट सेम आता है, आप किसी भी मेथड से करें किसी भी क्वेश्चन को, एक क्वेश्चन पकड़ लो उसको तीनों मेथड से कर दो, आंसर सेम आएगा, ठीक है ना। लेकिन एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा वो हमें मेथड बताएगा कौन सा फॉलो करना है, तो हम उसी मेथड के हिसाब से करेंगे। जैसा कि मैंने कहा फाइनल ACCOUNTS मेथड बहुत ज्यादा पॉपुलर नहीं है, तो उसके क्वेश्चन एज सच सब जगह कम ही कम है, मतलब मिलते ही नहीं कहीं पर। तो हम क्या करेंगे, मैं आपको डेटर्स मेथड सिखाऊंगा, इसके कुछ प्रश्न हम करेंगे, दो तीन क्वेश्चन करने के बाद मैं आपको फाइनल ACCOUNTS मेथड सिखा दूंगा। इसलिए कि कुछ ऐसे प्रश्न रहेंगे जिसमें मैं डेटर्स मेथड भी करा दूंगा और फिर उसी क्वेश्चन को मैं फाइनल ACCOUNTS मेथड से करा दूंगा, क्योंकि फाइनल ACCOUNTS के इटसेल्फ क्वेश्चन मिलने अलग से बड़े मुश्किल हैं, तो हमें अलग से चाहिए भी क्यों। इंफॉर्मेशन तो ऑब्वियसली सेम ही होगी ना, ऐसा थोड़ी है फाइनल ACCOUNTS मेथड के लिए इंफॉर्मेशन कुछ और होगी, स्टॉक डेटर के लिए कुछ और होगी। अरे यार ब्रांच की जो इंफॉर्मेशन है बेचारे की वो तो सेम ही रहेगी ना, अब आप किसी मेथड से करो, ठीक है ना। तो डेटर मेथड के हमारे पास काफी सारे क्वेश्चन है मेरी लिस्ट के अकॉर्डिंगली, एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब ऑलमोस्ट टेन प्लस क्वेश्चन है हमारे पास। तो सारे क्वेश्चन खत्म होने की वेट नहीं करेंगे कि पहले सारे क्वेश्चन के फिर फाइनल ACCOUNTS। मैं कुछ क्वेश्चन करने के बाद फाइनल ACCOUNTS मेथड सिखा दूंगा आपको, ठीक है ना। और उसके बाद फिर कंटिन्यू करेंगे डेटर्स मेथड और बीच में कुछ कुछ क्वेश्चन फाइनल अकाउंट से भी करते रहेंगे। ओके, दूसरी बात, जो भी ये मेथड है डेटर्स मेथड, फाइनल अकाउंट या स्टॉक डेटर, सबका पर्पस एक ही है, क्या? प्रॉफिट निकालना। किसका? ब्रांच का। सबका पर्पस एक ही है, ब्रांच का प्रॉफिट निकाल लेना, ठीक है। आइए समझते हैं इसको डेटर्स मेथड क्यों कहते हैं। हेड ऑफिस इस मेथड में ब्रांच को एक डेटर की तरह ट्रीट करता है। लिख रहा हूं मैं, लिखेंगे आप भी। Head office treats the branch as its debtor. Head office treats the branch as its debtor, full stop. Next point, HO prepares branch account to compute the profitability of branch. Head office कहता है ब्रांच एक डेटर की तरह है। नॉर्मली डेटर के साथ कैसा बिहेव करते हैं आप? कहते हैं तेरे को मैंने इतना सामान भेज दिया, अब तेरे को मुझे पैसे देने हैं। नॉर्मली डेटर अकाउंट याद करो माइंड में क्या होता है, to credit sale by cash. तो ये भी डेटर मेथड में हेड ऑफिस ब्रांच को एक डेटर की तरह ट्रीट करते हैं। मैं तेरे को गुड्स भेजूंगा तो उनसे अपना सेल करना और पैसा कमाकर मेरे को दे देना। तो मेन ये मेथडोलॉजी चलती है। तो हमें ब्रांच अकाउंट जो है उसके ऊपर मास्टरी हासिल करनी है, क्योंकि जब भी प्रॉफिट निकालना है तो ब्रांच अकाउंट से ही निकलेगा। ब्रांच अकाउंट मेन अकाउंट रहेगा, लेकिन कई बार हमें कुछ पेरिफेरल अकाउंट भी बनाने पड़ते हैं कुछ कुछ फिगर्स को निकालने के लिए, जैसे कि मीमो डेटर, डेटर अकाउंट बनाना पड़ता है हमें। वर्किंग नोट में बनाएंगे तो हमने नाम लिख दिया memo debtor, memorandum debtor, memorandum stock, और रेयर केसेस में let's say memorandum cash account etcetera. So accounts कौन से बन रहे हैं लिखते हैं यहां पर, कौन कौन से अकाउंट्स इस मेथड में हमने बनाने हैं, मेन और सेकेंडरी। सेकेंडरी का मतलब जो वर्किंग नोट में बनाने हैं। मेन अकाउंट एक ही रहेगा जिसका नाम है ब्रांच अकाउंट, और सेकेंडरी में आ गए memo debtors account, memo stock account, कभी कभी पेटी कैश अकाउंट बनाना पड़ सकता है, कभी मीमो कैश अकाउंट बनाना पड़ सकता है, ठीक है ना। तो ये आपके सेकेंडरी अकाउंट हो गए। मेन अकाउंट एक ही है, मतलब प्रॉफिट उसी अकाउंट से आएगा। ये जो सेकेंडरी लिखे हैं मैंने, मतलब ये अकाउंट्स आपके नॉर्मली वर्किंग नोट का पार्ट बनेंगे और हर क्वेश्चन में नहीं बनेंगे, डिपेंड करते हैं, और किसमें बनेगा किसमें नहीं वो देखते ही समझ आ जाएगा, उसमें टेंशन मत लें, टेंशन मत लें कि किस क्वेश्चन में बनाना है किसमें नहीं, वो मैं सारी चीज सिखा दूंगा। एक और चीज आपको बतानी है, इफ यू रिमेंबर मैंने यहां पर लिखा goods are invoiced at cost price और invoice price, goods are invoiced at cost और इनवॉइस, ये चीज मैंने लिखी। इसका क्या मतलब होता है? Goods being invoiced at.
कॉस्ट प्राइस या इनवॉइस प्राइस समझेंगे? ये आगे पूरा डिपेंडेंट ब्रांच में जब तक हम ये तीन मेथड करेंगे ये चीज कॉमन रहेगी, मैं बार बार नहीं बताऊंगा, एक सिंगल बार समझ रहे हैं। मान लीजिए कॉस्ट ऑफ हेड ऑफिस है सौ रुपया, उसने ब्रांच को गुड्स भेजा, goods sent to branch, goods sent to branch at hundred. Head office की कॉस्ट है सौ रुपए, तो उसने ब्रांच को भी कितने का भेजा, सौ रुपए का भेजा। ब्रांच को कहते कि तुमने ऐसा करना <coughs> बीस परसेंट का प्रॉफिट होता तो तुम बीस परसेंट मार्जिन करके सेल कर देना, सेल एट वन ट्वेंटी। अब ब्रांच कहता अच्छा सौ रुपए की चीज आती है एक सौ बीस की बेचते हैं, मतलब बीस रुपए का प्रॉफिट है। ब्रांच को बड़े इजीली पता चल गया। बिजनेस किसने स्टार्ट किया, मैंने पुणे से, एक ब्रांच चंडीगढ़ में, एक ब्रांच दिल्ली में, एक ब्रांच मुंबई में। ब्रांच को पता चल गया अच्छा बीस परसेंट का प्रॉफिट कमा रहे हो बैठे हुए। अब यार ब्रांच चंडीगढ़ में काम करे, दिल्ली में, मुंबई में, तो ब्रांच को पता लग गया सिस्टम सारा, ऐसे ऐसे सामान आता है, बीस परसेंट का मार्जिन है। सबसे बड़ी बात क्या होती है किसी बिजनेस की, बिजनेस का मार्जिन क्या है प्रॉफिट का, और अगर वो ज्यादा है और दूसरे को पता चल गया तो दूसरा बंदा मोटिवेट हो गया काम करने के लिए, और ब्रांच तो मेरे ही बिजनेस में डील कर रही है, उसको सारी चीजें पता है कैसे बिजनेस को मैनेज करना है। तो इमीडिएटली होगा क्या, आने वाले नियर फ्यूचर में हो सकता है ब्रांच अपना ही सेम कॉम्पिटिटिव बिजनेस खोल ले। तो हेड ऑफिस को ऐसे डर होता है, हेड ऑफिस कहता है ये तो बड़ी गलत बात हो गई कि ब्रांच को पता है कितने का सामान आता है और कितने का सेल होता है। तो दूसरा सिस्टम बनाया गया है goods being sent at invoice price. Let's say cost of HO है सौ रुपए, लेकिन जब उन्होंने गुड्स भेजे ब्रांच को, goods sent to branch at 120, branch को भेजे, ब्रांच कहती कितने का सामान है, हेड ऑफिस कहता है 120 का। ब्रांच पूछती कितने पर बेचना है, ब्रांच पूछती कितने पर बेचना है, हेड ऑफिस कहता है 120 पर। ब्रांच कहती ये कैसे 120 का ही तुमने हमें भेजा, 120 का ही भेज दे। हेड ऑफिस कहता हाँ। ब्रांच कहता कितने की कॉस्ट है, हेड ऑफिस कहता तुम्हें इससे क्या लेना देना, तुम्हें सिर्फ सेल करने से मतलब है, तुम जाओ और सेल करो। कितने का, 120 का। मैंने 120 का ही भेजा ब्रांच को और ब्रांच को बोला 120 का ही बेच दे, तो ब्रांच को पता ही नहीं चल पाया कभी कभी कि इसके अंदर कॉस्ट कितने है, 100 की कॉस्ट है, 105, 110, 90, 80 कितने की कॉस्ट है। तो इसको हम बोलते हैं that the goods are being sent at invoice price. Just assume, मान लीजिए इस केस में आप कह रहे हो मैंने गुड्स भेजे ब्रांच को 120 के, सेल भी कितने पर हो गया 120, तो क्या ऐसे प्रॉफिट निकल पाएगा कभी? जीएसटीबी का मतलब goods sent to branch, goods भेजे ब्रांच को 120 के और सेल भी 120 का किया, क्या ऐसे प्रॉफिट निकल पाएगा? जी नहीं। तो हमें क्या करना होता है, जो ये वाली फिगर है इसके अंदर मुझे पता है 20 रुपए का प्रॉफिट है, क्योंकि प्रॉफिट कौन निकाल रहा है? हेड ऑफिस निकाल रहा है, ब्रांच नहीं निकाल रहा, डिपेंडेंट ब्रांच चल रही है, रिकॉर्ड सारे कहाँ है? हेड ऑफिस के पास। तो प्रॉफिट हेड ऑफिस निकाल रहे हैं किसका? ब्रांच का। हेड ऑफिस को तो पता ही इस 120 के गुड्स सेंट के अंदर 20 रुपए का क्या है? प्रॉफिट है, जिसको लोडिंग बोला जाता है, जिसको लोडिंग बोला जाता है। तो इसके अंदर जो लोडिंग है, इसके अंदर जो लोडिंग है जिसको रिजर्व भी बोलते हैं, वो कितने रुपए का है? 20 रुपए का। जैसे ही मैंने 20 रुपए क्रेडिट किया तो नेट डेबिट कितना रह गया? गुड्स सेंट टू ब्रांच 100 रुपए का। 100 रुपए का भेजते हो, 120 का सेल किया, तो यहां पर बैलेंसिंग फिगर प्रॉफिट निकल कर आएगा 20 रुपए। समझ रहे हैं? तो जब भी हम बोलते हैं goods being sent at invoice price, यानी कि आप गुड्स को ऑलमोस्ट सेल प्राइस पर भेज रहे हो। ऐसा प्रैक्टिकली जरूरी नहीं है कि इनवॉइस प्राइस is same है सेल प्राइस। मान लो मैंने ब्रांच को भेजा 120 का, ब्रांच पूछती कितने का बेचना है, मैंने बोला 125 का बेच दो, तो ब्रांच क्या सोच रही है, अच्छा सिर्फ 5 रुपए का ही प्रॉफिट होता है, तो ब्रांच मोटिवेट ही नहीं है कंपटीशन करने के लिए, क्योंकि 5 रुपए का प्रॉफिट है सिर्फ। जबकि एक्चुअल में ये तो हेड ऑफिस को पता है कि हमने 100 वाली चीज को 120 का भेजा है। एक्चुअल सेल प्राइस may be different than invoice price, लेकिन ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा नहीं जाता। हमें जब बोलते हैं कि goods being sent at invoice price, तो हमेशा ये एज्यूम होता है कि सेल भी इनवॉइस प्राइस पर हो रही है, अगर कभी अलग से होगी तो क्वेश्चन खुद बताएगा, हमें उसके बारे में नहीं सोचना, हम सिर्फ यही सोचेंगे इनवॉइस प्राइस का मतलब सेल प्राइस ही होता है। मैंने प्रैक्टिकली बता दिया कि डिफरेंट हो सकता है, ठीक है ना। I hope ये समझ आ गया। इसको नोट करना चाहते हो तो नोट कर लो, अगर अभी तक नहीं किया है, अगर अभी तक नोट नहीं किया तो नोट कर लीजिए इसे। फिर आगे बढ़ रहे हैं। एक कुड़ी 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 शहर दी कुड़ी तो लगा वालो जब लिपस्टिक ले ला सारा डिस्ट्रिक्ट जेला टॉप लागे लूह कमरिया कमरिया लोरे ला पाला कलाले पाप लागे लू। ला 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 ला। चलिए जी, हम बढ़ते हैं आगे, हम रेडी हैं ब्रांच अकाउंट सीखने के लिए। आइए, तो हम कहेंगे जी books of head office, books of head office के अंदर बनाया जा रहा है ब्रांच अकाउंट।
पर्टिकुलर्स अमाउंट एक नॉर्मल लेजर अकाउंट जैसे बनता है, पर्टिकुलर्स एंड अमाउंट। नोट करते रहेंगे आराम से, उसके बाद मैं सारी चीज आपको सिखाऊँगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। सबसे पहले to balance brought down, stock आ गया, to balance brought down, opening balances लिख रहे हैं, opening stock, debtors, fixed assets, जितने भी एसेट्स हैं सबके यहाँ पर लिख देंगे बैलेंसेस, कैश हो गया, कोई प्रीपेड एक्सपेंस है वो हो गया। Similarly by balance brought down, अगर कोई लायबिलिटी का अपने पास ओपनिंग बैलेंस है वो भी लिख देंगे, जैसे कि मान लीजिए क्रेडिटर्स का बैलेंस है या कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस एक्सेट्रा है तो लिख देंगे। जो ओपनिंग स्टॉक लिखा उसके अंदर जो प्रॉफिट है by stock reserve, loading in opening stock, क्योंकि गुड्स अगर इनवॉइस प्राइस पर है तो ये वाली फिगर आनी आनी कि अगर मेरा स्टॉक है वो किस वैल्यू पर है, अगर वो इनवॉइस प्राइस पर है तो मुझे कॉस्ट प्राइस पर लाना है, तो उसके अंदर कितने रुपए का प्रॉफिट है उसको अदर साइड पर लिख दिया जाता है, ठीक है ना। अच्छा, एक चीज यहाँ पर बताना चाहूँगा छोटी सी, जैसे हमने यहाँ पर देखा कॉस्ट ऑफ एचओ है 100, आपने ब्रांच को भेजा 120 का, तो जो ये 120 है ये ब्रांच की कॉस्ट है, ये क्या है, कॉस्ट ऑफ ब्रांच। तो ध्यान से देख लेना, कई बार क्वेश्चन इसमें कंफ्यूज करने की कोशिश करता है कॉस्ट ऑफ एचओ और कॉस्ट ऑफ ब्रांच में। अगर बोले कॉस्ट ऑफ एचओ उसका मतलब it is without loading, cost of branch बोले तो इसका मतलब इट इज विद लोडिंग, ठीक है ना। कॉस्ट ऑफ एचओ और कॉस्ट ऑफ ब्रांच में फर्क क्या है, कॉस्ट ऑफ एचओ जो होता है इट इज विदाउट लोड और कॉस्ट ऑफ ब्रांच होता है with load. Cost of branch होता है विद लोड, ठीक है। ये लीजिए वापस आ गए। टू बैलेंस ब्रॉड डाउन में जो ओपनिंग स्टॉक लिखा था उसके अंदर कितना रुपए का प्रॉफिट है उसको क्रेडिट साइड पर लिख दिया स्टॉक रिजर्व के नाम से। डेबिट साइड पर वापस चलते हैं। जब हेड ऑफिस ने ब्रांच को गुड्स भेजे होंगे तो एंट्री करेगा ब्रांच अकाउंट में टू गुड्स इनटू ब्रांच, और इसके अंदर जो लोड होगा by goods sent to branch लोडिंग, इसके अंदर का लोड आ गया। जैसे एक नॉर्मल बिजनेस में आप परचेज करते हैं तो परचेज रिटर्न होती है, similarly it may be possible कि हेड ऑफिस ने ब्रांच को जब सामान भेजा, ब्रांच ने उसमें से कुछ सामान वापस कर दिया हो, तो by goods returned to head office, by goods returned to head office, branch ने एचओ को गुड्स वापस कर दिए, तो इसके अंदर भी लोड होगा। To goods returned to HO. Load कहां कहां होता है? जहां पर सामान की बात है, एचओ और ब्रांच के बीच में। Goods return to HO credit side पर और उसका लोड डेबिट साइड पर आ गया। क्योंकि ब्रांच डिपेंडेंट है तो खर्चों के लिए भी पैसा कौन भेजेगा? हेड ऑफिस भेजेगा। तो हम कह रहे हैं जी to bank, to bank amount sent by HO for expenses. Head office ने पैसा भेजा ब्रांच को खर्चा करने के लिए, ये लो पैसे खर्चा कर लेना। जैसे मान लीजिए आप छोटे बच्चे हैं, पिकनिक जा रही है, पिकनिक, पिकनिक कहूँ ट्रिप जा रहा है स्कूल से घूमने फिरने के लिए, तो आपके घर वालों ने आपको पॉकेट मनी दे दिया लेट से दो सौ रुपए खर्चे के लिए, खर्चा कर लेना। तो वैसे डिपेंडेंट। सिमिलरली यहाँ एचओ कह रहे ब्रांच को ये पकड़ो पैसा खर्चा कर लेना, जो भी होगा खा पी लेना, रेंट दे देना। आपने खर्चा भेज दिया, ब्रांच ने खर्चा किया, क्योंकि आप डिपेंडेंट हो, सामान जब आपने सेल किया तो आप पैसा अपने पास नहीं रखोगे, आप किसको भेजोगे? वापस एचओ को भेजोगे। तो यहां आ रहा है by bank remittance to head office, by bank remittance to HO. किस किस चीज का पैसा जाता है normally? By bank remittance to HO. आपने कैश सेल किया वो पैसा जाएगा, रिसीव्ड फ्रॉम डेटर का पैसा, कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर्स। हो सकता है आपने कोई एसेट एक्सेट्रा बेचा हो तो वहां से पैसा है, जहां जहां से पैसा आया सब इकट्ठा करके ब्रांच एचओ को कह देगी ये पकड़ो साहब पैसा। और हो सकता है कोई लॉस वगैरह हुआ तो उसका पैसा इंश्योरेंस कंपनी से रिकवरी फ्रॉम, ये ऐसे लिखते हैं प्रोसीड्स फ्रॉम इंश्योरेंस कंपनी।
proceeds from insurance company, और हो सकता है कि कुछ खर्चा आपने खुद से कर दिया हो, हो सकता है कुछ इतना अर्जेंट आपको खर्चा करना हो जिसके लिए आप वेट नहीं कर पाए कि पहले एचओ से पैसा मांगेंगे, तो आपने खुद से वो खर्चा कर दिया, तो अगर ऐसा कुछ है उसे माइनस कर देना क्योंकि उतना रुपया आपने कम भेजा हेड ऑफिस को, माइनस कर दिया expenses paid by the branch. ऐसा नहीं है हर क्वेश्चन के अंदर इतनी सारी इंफॉर्मेशन आएगी, मैं आपको एक क्यूमुलेटिव, एक इंक्लूसिव जो है kind of exhaustive, I will say exhaustive not inclusive, I am so sorry, exhaustive branch account बनवा रहा हूं, मतलब मैक्सिमम चीजें इसके अंदर लिखवा रहा हूं मैं, मैक्सिमम चीजें। उसके बाद जैसे वो बैलेंसेस डेबिट साइड पर लिखे थे, क्रेडिट साइड पर भी आ गए, by balance carried down closing balances, by balance carried down, stock आ गया यानी कि क्लोजिंग स्टॉक, डेटर्स आ गए, फिक्स्ड एसेट्स आ गए, कोई कैश है या फिर प्रीपेड एक्सपेंस एक्सेट्रा है। जो स्टॉक है इसके अंदर फिर से क्या होगा, स्टॉक रिजर्व होगा, तो हम यहां लिख रहे हैं जी टू, जैसे यहां लिखा था बाय स्टॉक रिजर्व, यहां आ रहा है to stock reserve, loading in, loading in closing stock और closing balances of the liabilities appear over here, to balance carried down, creditors और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस में भी। अंत में बैलेंसिंग करेंगे to find out the profit और लॉस। अंत में बैलेंसिंग, सो ये आ गया जी टू नेट प्रॉफिट और may be on the other side with the name of by net loss जी। पहुंच जाइए यहां तक प्लीज।
चलिए जी बढ़ते हैं आगे, एक बार अकाउंट्स बना लें। नेक्स्ट अकाउंट हम बना रहे हैं जी memo debtors account. Memo debtors account, particulars amount, particulars amount, ये हमेशा वर्किंग नोट का पार्ट रहेंगे, इसलिए इनका हमने मीमो लगा दिया, मतलब मेमोरेंडम रफ। सबसे पहले आ गया जी टू बैलेंस ब्रॉट डाउन यानी कि ओपनिंग बैलेंस। उसके बाद अगर आपने कोई क्रेडिट सेल की है वो आ गया बाय कैश रिसीव्ड। हो सकता है आपने इनके ऊपर बिल ड्रॉ कर दिया हो तो by B R, by discount allowed, payment के वक्त को डिस्काउंट अलाउ किया इन्हें। अगर इन्होंने कोई रिटर्न कर दिया तो बाय सेल्स रिटर्न। हो सकता है इन्होंने पैसा देने से मना कर दिया, बैड डेट हो गई तो by bad debts and by balance carried down.
ये हो गया जी मीमो डेटर। मैक्सिमम आइटम इतनी मिलेगी, इससे ज्यादा मिलने का चांस नहीं है। Brought down, credit sale, cash received, BR, discount allowed, sale return, bad debt और कैरी डाउन, मतलब कि क्लोजिंग बैलेंस। ये हो गया जी मीमो डेटर। ये हम सेकेंडरी वाले अकाउंट्स बना रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है memo stock account. Memo stock account यानी कि memorandum stock account. Particulars amount, particulars and amount बेटा। सबसे पहले आ गया जी टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, मतलब कि opening stock. To goods sent to branch. Debtors account आपने फिर भी देखा हुआ है, स्टॉक अकाउंट नहीं देखा यूजुअली। स्टॉक अकाउंट का मतलब क्या है? Debit side credit side. Debit का मतलब ओपनिंग स्टॉक और जहां जहां से सामान मिला ब्रांच को, रियल अकाउंट का डेबिट व्हाट कम्स इन, और credit side what goes out, जहां जहां सामान गया किसी भी तरह से। तो आपके पास सामान कहां कहां से आ सकता है? एक तो ब्रॉट डाउन था, दूसरा ब्रांच को कहां से मिला? हेड ऑफिस से। हो सकता है आपने गुड्स रिटर्न कर दिए एचओ को, तो by goods return to head office सामान चला गया। और कैसे जा सकता है? आपने सेल कर दिया हो तो भी सामान चला गया। ब्रांच ने अगर सेल कर दिया तो स्टॉक कम हो गया, लेकिन जिसको बेचा था मान लो उसने वापस कर दिया, सेल रिटर्न हो गया, तो सामान यानी कि वापस आ गया। टू सेल्स रिटर्न ब्रैकेट में लिख दीजिए तो दैट आपको याद रहे ये क्या चीज है, गुड्स रिटर्न बाय डेटर की बात कर रहे हैं, जो डेटर्स ने वापस किए। जब हम यहाँ पे सेल्स कह रहे हैं तो सेल्स कैसी भी हो, कैश सेल हो, क्रेडिट सेल हो, क्योंकि स्टॉक अकाउंट में सिर्फ हम ये देख रहे हैं कि सामान का आवागमन कहाँ कहाँ हुआ, कहाँ से आया, कहाँ गया और कितना बैलेंस है। कोई लॉस हो गया आपका, वो भी यहां पर डाल देना। लॉस के कारण आपका सामान तो कम होता ही है ना, चाहे नॉर्मल लॉस हो या एबनॉर्मल लॉस हो। और अंत में आ जाएगा बाय बैलेंस कैरिड डाउन, मतलब क्लोजिंग स्टॉक। मैं सब चीजें समझाऊंगा, सिर्फ नोट करने का काम रखिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है एक बार नोट कर लेंगे तो बेहतर समझ पाएंगे, बीच बीच में समझाऊंगा तो फोकस इधर उधर हो सकता है। ये हो गया जी मीमो स्टॉक अकाउंट।
नेक्स्ट बना रहे हैं petty cash account. Petty cash account, particulars, amount, particulars and amount. To balance brought down to bank, यानी कि अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम एचओ, एचओ ने पैसा भेजा आपको खर्चे के लिए, बाय बैंक एक्सपेंस और बाय बैलेंस कैरी डाउन। ये मीमो में है तो वर्डिंग क्या लिख रहे हैं वो मैटर नहीं करता, चाहे आप सीधा लिख दो to amount received from HO by expense तो भी सही रहेगा। और लास्ट में बना रहे हैं एक memo cash account. Petty cash तो हो गया तो छोटे मोटे खर्चों के लिए, फिर बना रहे हैं मीमो कैश अकाउंट। ऐसा करते हैं, थोड़ी सी स्पेस छोड़ दो पेटी कैश के बाद, दो तीन लाइन छोड़ दो, फिर मीमो कैश लिखो। Memo cash account, particulars amount, particulars amount, particulars amount, particulars amount जी, मीमो कैश, मेन कैश हो गया, main cash. To balance brought down हो गया बेटा, जिसमें आप बेसिकली ओपनिंग बैलेंस लिखते हैं, should be more clear. To balance brought down, to cash sales, ये भी मीमो है तो वर्डिंग मैटर नहीं करेगी, फीलिंग्स बयां होनी चाहिए कि कौन कौन सी आइटम कहां कहां आने वाली है। डेबिट में क्या आने वाला है, कहीं से भी पैसा आएगा तो डेबिट कर देना, debit what comes in real account है। ओपनिंग था कैश सेल हो गया या फिर अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम डेटर हो गया, to debtors cash received.
और कहां से आ सकता है? मान लो आपने कोई बीआर ड्रॉ किया हो, उसको डिस्काउंट करा लिया, टू बीआर डिस्काउंटिंग, वहां से पैसा आ गया। टू एसेट सेल, आप चाहे ऐसे लिख दो टू सेल ऑफ एसेट, कोई गलत नहीं करेगा। आपने एसेट सेल किया, वहां से पैसा आ गया। बेसिकली मीमो कैश बनाया कब जाता है मैं लिखवा भी दूंगा। हमने जहां पर आपने देखा जब ब्रांच अकाउंट बनाया तो उसमें एक रेमिटेंस लिखा था, by bank remittance to H, और चार पांच आइटम लिखी हुई हैं। कई बार उससे भी ज्यादा आ जाती हैं, तो बेटर है अलग से अकाउंट बना लो, वहां पर खिचड़ी बनाने की जरूरत नहीं है, वहां पर ओ, दिखाने की जरूरत नहीं है, अलग से बना लो। ओपनिंग इतना था, इतना कैश सेल किया, इतना डेटर से पैसा आ गया, इतने का बीआर डिस्काउंट हो गया, इतने का एसेट सेल हो गया, हो सकता है कोई इंश्योरेंस कंपनी से आ गया, to proceeds from insurance company. तो जहां जहां से पैसा आया वो सब यहां पर आपने लिखते जाना। To proceeds from insurance company. और खर्चा हुआ कहां? अच्छा, एक और भी चीज थी, to amount received from HO, head office आपको पैसा भेजता है खर्चे करने के लिए, to amount received from head office for expenses, to amount received from head office for expenses. जहां जहां से पैसा आ रहा है सब डालते चलो। इस पैसे का किया क्या होगा? एक तो आपने खर्चे कर दिए होंगे बाय एक्सपेंसेस, और कहां जा सकता है पैसा इसके अलावा यूजुअली कहीं जाता नहीं है, तो बाय लिख रहे हैं रेमिटेंस टू हेड ऑफिस और बाय बैलेंस कैरिड डाउन। तो कैश से संबंधित जितने भी आइटम्स हैं वो हम यहां पर डाल दिया करते हैं। और ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि बैलेंसिंग फिगर क्या आएगा, इसलिए मैं किसी को भी सर्कल नहीं कर रहा, रेड कलर से नहीं लिख रहा। It may be in different question. Balancing figure क्या आएगी, it may be different for different questions. लिख लीजिए मीमो कैश को भी।
चलिए जी फाइनली हम समझने की बात करते हैं। अब हम कह रहे हैं कि ब्रांच अकाउंट बनाएगा हेड ऑफिस जिससे प्रॉफिट निकालेगा। मन में सवाल आ सकते हैं कि यार ब्रांच अकाउंट से प्रॉफिट लॉस कैसे का, प्रॉफिट लॉस तो ट्रेडिंग पी एंड एल से आता है। तो ऐसे सवाल आपके मन में आ सकते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल लेकर मैं आपको बता देता हूं, कुछ एग्जाम्पल लेकर, जैसे कि जब आप बनाते हैं trading and P and L account, when you prepare the trading and P and L account, आप उसमें दिखाते हैं ओपनिंग स्टॉक, परचेजेस, यहां पर परचेजेस की जगह क्या है हमारे पास, गुड्स सेंड टू ब्रांच है, ठीक है ना, एक ही बात हो गई। इधर आप दिखाते हैं अपने डायरेक्ट एक्सपेंसेस और इधर दिखाते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, इधर आता है सेल, इधर आता है आपका क्लोजिंग स्टॉक। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में एक दो बात करूं स्पेसिफिकली, लेट्स से डेप्रिसिएशन, और मैं कह देता हूं जी अदर्स, फॉर एग्जांपल अदर मतलब सैलरी रेंट वगैरह वगैरह। जब हम ये क्या हो गया, ये हम बात कर रहे हैं अगर आप करते हैं trading and P and L account की। जब मैं बना रहा हूं आपके सामने ब्रांच अकाउंट, मैंने ब्रांच अकाउंट के अंदर क्या लिखा, क्या मैंने ओपनिंग स्टॉक लिखा, लिखा, क्या मैंने क्लोजिंग स्टॉक लिखा, लिखा। मैंने यहां पर लिखा परचेजेस, तो यहां पर लिखा गुड्स सेंड टू ब्रांच, मतलब जो जो चीजें मैच हो रही हैं। मैंने डायरेक्ट एक्सपेंस लिखे, लिखा था ना, amount sent by HO for expenses सारा डेबिट किया था, या फिर रेमिटेंस के वक्त क्या किया था, क्रेडिट साइड पर माइनस किया था खर्चे, तो एक ही बात हो गई। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी आते हैं सारे यहां पर ब्रांच अकाउंट के अंदर। हमने कहा था हेड ऑफिस पैसा भेजता है खर्चे के लिए, तो वो सब देखो सेम चल रहा है, अभी कोई दिक्कत नहीं आई। जैसे एक नॉर्मल बिहेव करता है ट्रेडिंग पी एंड एल उसकी तरह लिख दिया। कौन सी चीजें नहीं आई, जहां तक सेल्स की बात है हमने सिर्फ कौन सी सेल लिखी, कैश सेल लिखी। रेमिटेंस टू एचओ के अंदर मैं लिखा था कैश सेल और दूसरा कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर, समझेंगे। जब आप trading P and L account बनाते हो उसमें आप यहां पर एक खर्चा डालते हो। सबसे पहले डेप्रिसिएशन की बात कर लेते हैं, चलो डेप्रिसिएशन, हम यहां पर डेप्रिसिएशन की बजाय क्या करते हैं, हम यहां पर opening stock of fixed asset डाल रहे हैं। रुको मैं डिफरेंट कलर से लिखता हूं। हम यहां पर क्या करते हैं, opening stock of fixed asset डालते हैं, closing stock of fixed asset डालते हैं। अगर मान लो वैल्यू ओपनिंग में थी 100, क्लोजिंग में हो गई 80, तो इसका मतलब क्या है, 20 की डेप्रिसिएशन है। तो आप यहां पर क्या करते हो, 20 की डेप्रिसिएशन डालते हो। हम यहां डेप्रिसिएशन के बजाय ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस दिखा रहे हैं, बात तो सेम ही हो गई। Are you getting my point? Profit ही निकल रहा है ब्रांच अकाउंट से, लेकिन करने का तरीका थोड़ा चेंज हो गया। फिर मान लीजिए आप जब बनाते हैं बेटा डेटर अकाउंट, आप जब डेटर अकाउंट बनाते हो, ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना और सुनना, ये लिखना नहीं है, सिर्फ सुनते जाओ देखते जाओ, पूरी ध्यान यहां पर। यहां पे ब्रॉड डाउन हो गया, यहां पे लिखते हो क्रेडिट सेल।
यहां पे कैश रिसीव्ड, यहां पे मेन मेन आइटम की बात करें, डिस्काउंट हो गया, बैड डेट हो गया, सेल्स रिटर्न हो गया और कैरी डाउन हो गया। जब आप ट्रेडिंग पी एंड एल बनाते हो तो इसमें से क्या क्या लिख डालते हो आइटम? क्रेडिट सेल लिखते हो ट्रेडिंग अकाउंट में, क्रेडिट सेल, फिर ये डिस्काउंट, बैड डेट्स और सेल रिटर्न, ये सारी आइटम आप लिखते हो, ये सारी चीजें आप लिखते हो। बची कौन कौन सी? ब्रॉट डाउन, कैश रिसीव्ड और कैरिड डाउन। तो यार नेट इंपैक्ट तो सेम ही आएगा ना, चाहे आप वो वाली चार आइटम लो या ये तीन आइटम लो, क्योंकि डेटर अकाउंट तो आपस में क्लोज होता है, मतलब बैलेंसिंग करते हो आप उसकी, जो चार आइटम का नेट इफेक्ट आएगा जो ग्रीन से मार्क किया वही बाकी तीन आइटम का इंपैक्ट आएगा। तो हम यहां पर क्या करते हैं, हम यहां लिखते हैं opening stock of debtor, closing stock of debtor, और क्या लिखते हैं यहां पर आपका कैश रिसीव्ड वाली आइटम हमारी यहां पर आती है। जब हम रेमिटेंस की बात करते हैं तो कैश रिसीव्ड फ्रॉम डेटर की बात करते हैं। Are you getting this point? Are you getting this point? तो बेसिकली जो ट्रेडिंग पी एंड एल में काम होता है ब्रांच अकाउंट के अंदर एग्जैक्टली वही वाला काम हम कर रहे हैं। ब्रांच अकाउंट के अंदर एग्जैक्टली वही वाला काम हम कर रहे हैं। प्रीपेड एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग हम जैसे ट्रेडिंग पी एंड एल में एडजस्टमेंट करते हैं, ब्रांच में हमने एडजस्टमेंट करने की बजाय उसका ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस लिख दिया, but obviously it means one and the same thing. जैसे prepaid expense at the end होते हैं, आप क्या करते हो, माइनस करते हो उसे, तो हम क्लोजिंग प्रीपेड कहां लिखते हैं, यहां लिखते हैं क्लोजिंग बैलेंस ऑफ प्रीपेड यहां लिख रहे हैं। वो क्या होता है, माइनस होता है। जब आप अपना ट्रेडिंग पी एंड एल में करते हो, आप कहते हो to rent minus prepaid at the end, तो यार माइनस ही तो हो गया, बेचारा क्रेडिट साइड पर आ गया। और अगर ओपनिंग बैलेंस होता है उसे ऐड करते हैं तो वो डेबिट साइड पर है, मतलब खर्चा ऐड हो रहा है। सिमिलरली आउटस्टैंडिंग, अगर आपका कोई आउटस्टैंडिंग होता है एट द एंड आप उसे ऐड करते हैं, तो हम आउटस्टैंडिंग एट द एंड को यही तो लिख रहे हैं खर्चे वाली साइड पर डेबिट पर, मतलब ये ऐड हो रहा है। और अगर कोई आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग है तो वो माइनस होता है, तो उसे हम क्रेडिट साइड पर लिख रहे हैं कि खर्चे में से माइनस हो गया, क्योंकि खर्चा तो बेचारा डेबिट साइड पर है। तो बेसिकली पूरे ब्रांच अकाउंट से अल्टीमेटली हमारा प्रॉफिट ही निकल कर आ रहा है। कुछ एक दो स्पेशल पॉइंट है उसे मैं लिखवाऊंगा अभी। यहां तक एब्जॉर्ब हो गया तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं। पहले यहां आ जाओ वापस ब्रांच अकाउंट में, यहां पे आइटम्स देखते हैं। जितने भी बैलेंसेस होंगे आपने सारे डेबिट कर देने, जितने भी बैलेंसेस होंगे एसेट के वो सारे डेबिट कर देने, जितने भी लायबिलिटी संबंधित होंगे वो क्रेडिट कर देने। तो यहां पर आ रहे stock, debtor, fixed asset, cash, prepaid. किसी क्वेश्चन में मिलेगा, मेनली दो आइटम हमेशा मिलेगी, स्टॉक और debtor. Balance brought down, creditor और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो गया। जो ये स्टॉक था इसका स्टॉक रिजर्व ये आ गया।
ओपनिंग स्टॉक का स्टॉक रिजर्व आ गया। फिर आपने गुड्स भेजे ब्रांच को, गुड्स सेंड टू ब्रांच, और इसकी लोडिंग आ गई यहाँ। हो सकता है एचओ ने जितने गुड्स ब्रांच को भेजे, ब्रांच ने उसमें से कुछ वापस कर दिया, तो ये लिख दिया by goods return to HO, और इसके अंदर भी क्या है, लोडिंग है, वो यहाँ आ गई। Loading is always on the opposite side. उसके बाद आप एचओ ने सामान, एचओ ने पैसे भेजे ब्रांच को, to bank amount set by HO for expenses, branch को भेजे क्योंकि ब्रांच क्या डिपेंडेंट है, कहते हैं ये लो पैसा खर्चा करो, खर्चा किया, सामान बेचा, अंत में आप क्या करोगे, रेमिटेंस टू एचओ करोगे। रेमिटेंस में क्या क्या दोगे, आप कहते हैं इतने की कैश सेल हो गई, इतना पैसा डेटर से मिला, एसेट वगैरह कोई बेचा इतने का, प्रोसीड्स फ्रॉम इंश्योरेंस कंपनी, ये किसके लिए, ब्रैकेट में लिख सकते हैं फॉर एनी एबनॉर्मल लॉस, इसके बारे में मैं अलग से बात करूँगा। और हमने कहा अगर कोई खर्चा ब्रांच ने खुद कर दिया, अब खर्चे कहां थे, डेबिट साइड पर, आपने डेबिट में लिखने के बजाय यहाँ से माइनस कर दिया, तो एक ही बात है ना, minus expense paid by the branch, हम यहाँ से माइनस करके ही दिखाएँगे, डेबिट मत करना अगर ब्रांच ने कोई खर्चा स्पेसिफिकली खुद से किया। क्यों? क्योंकि रेमिटेंस में से ब्रांच उतना पैसा अपने पास रख लेगी, तो लॉजिकली प्रेजेंटेशन भी आपकी उसी सेंस में जानी चाहिए। क्लोजिंग बैलेंसेस आ गए आपके एसेट्स के, क्लोजिंग स्टॉक लिख दिया, एक मिनट किस तरह से, ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक आ गया। जैसे ही क्लोजिंग स्टॉक लिखा तो इसके अंदर भी क्या है, स्टॉक रिजर्व है, तो उसका लोडिंग यहाँ आ गया डेबिट साइड पर, debtor, fixed asset, cash, prepaid expense का बैलेंस आ गया। और सिमिलरली अगर कोई लाइबिलिटीज है तो उनका भी बैलेंस हमने यहाँ पर डाल दिया, क्रेडिटर्स और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ठीक हो। Finally the balancing shall be the profit और लॉस। कैश का आपको मिलेगा नहीं यूजुअली, बहुत ही रेयर केस होगा, और हम अगर कैश का होगा तो उसको इजीली डाल देंगे, मतलब कैश का जिस क्वेश्चन में आएगा वहीं पर बात करूँगा। और इसके लिए मैंने आपको अलग से मीमो कैश भी सिखाया। अभी आपने यहाँ से ये सीखा कि हमें डेटर अकाउंट की मेन मेन फिगर्स कौन सी चाहिए ब्रांच में। ध्यान से देखा, मैं यहाँ टिक मार्क करता हूँ। हमें चाहिए ब्रॉड डाउन, हमें चाहिए कैश रिसीव्ड और हमें चाहिए कैरिड डाउन। अगर इन तीनों में से एक भी फिगर मिसिंग है तभी हम मीमो डेटर बनाएँगे। सुन लीजिए ध्यान से, मीमो डेटर अकाउंट क्यों बनाना, हमें ये तीन फिगर चाहिए होती है, मार्क कर देता हूँ और clearly, brought down, cash received और कैरिड डाउन। इसके अलावा मुझे कोई भी ऐसी आइटम नहीं है जो मुझे जाकर डालनी हो अपने ब्रांच अकाउंट के अंदर। तो मीमो डेटर तभी बनाना अगर इसमें से कोई आइटम मिसिंग हो। और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन कई बार लिखता है the head office has opened the branch, जब लिखा है ओपन दी ब्रांच यार तो इसका मतलब न्यू ब्रांच है, तो ब्रॉड डाउन नहीं होगा। फिर सिर्फ हमें दो ही आइटम चाहिए, कैश रिसीव्ड और कैरिड डाउन की क्लोजिंग बैलेंस की। सिमिलरली मीमो स्टॉक यूजुअली इस अकाउंट को बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन ध्यान से देखेंगे हमें इसमें से क्या क्या आइटम चाहिए होती है ब्रांच अकाउंट के अंदर लिखने के लिए। मुझे ब्रॉड डाउन चाहिए, मुझे गुड्स सेंड टू ब्रांच चाहिए और कैरी डाउन चाहिए। मेनली ये तीन, मेन मेन बात करो तो मुझे ये तीन फिगर चाहिए होती हैं। चाहिए गुड्स रिटर्न टू एचओ की भी जो क्रेडिट साइड पर है, लेकिन उसके लिए मीमो स्टॉक नहीं बनता। मेनली ये तीन आइटम चाहिए, तो अगर इनमें से कुछ मिसिंग होते तभी हम ये बनाते हैं। सुनेंगे ध्यान से, मीमो स्टॉक अकाउंट ब्रैकेट में लिखेंगे always prepared at invoice price.
मतलब इसमें लोडिंग वगैरह रिवर्स नहीं करनी। रीजन क्या है? क्योंकि यहां पर मैं बना रहा हूं स्पेसिफिकली अकाउंट फॉर स्टॉक, मुझे स्टॉक संबंधित फिगर निकालनी है, और जब सारी फिगर लिखी है तो सबका बेस सेम होना चाहिए। आप क्रेडिट साइड पर सेल लिख रहे हो, सेल भी इनवॉइस प्राइस पर है, तो सारी चीजें इनवॉइस प्राइस पे होंगे तभी आपकी फिगर करेक्ट आएगी। अगर कोई चीज कॉस्ट प्राइस पर है, किस चीज को आपने इनवॉइस प्राइस पर लिखा है तो बेस ही चेंज हो गया यार, तो फिर आपका ये अकाउंट गलत हो जाएगा। देखते हैं एक बार, अगर कोई ओपनिंग बैलेंस था डेबिट हो गया, गुड्स सेंट है ब्रांच को भेजे तो ब्रांच के पास पहुंचे डेबिट हो गया, अगर ब्रांच ने कुछ गुड्स रिटर्न किए तो ब्रांच से गुड्स चले गए, क्रेडिट what goes out, तो गुड्स रिटर्न क्रेडिट हो गया, सेल किया तो भी सामान बाहर चला गया क्रेडिट हो गया, और अगर लॉस हो गया तो भी क्रेडिट हो गया। लॉस चाहे नॉर्मल हो चाहे एबनॉर्मल हो, सामान तो मेरा कम हो ही गया तो हंड्रेड परसेंट क्रेडिट होगा ही होगा। कई बार हो सकता है कि जो आपने सामान सेल किया था वो सेल रिटर्न के तौर पर वापस आ जाए, तो उसके कारण हम अपने स्टॉक अकाउंट को वापस डेबिट कर लेंगे कि मेरा सामान बढ़ गया है। जब क्वेश्चंस प्रैक्टिकली करेंगे ऑब्वियसली तब देखेंगे भी इन चीजों को। नेक्स्ट आ रहा है जी बड़ा इंटरेस्टिंग पेटी कैश अकाउंट। बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इसमें, पेटी कैश में बहुत ही आसान सा है, देखते हैं। बैलेंस ब्रॉट डाउन का मतलब क्या हो गया, इतना मेरे पास था ओपनिंग बैलेंस, एचओ ने मेरे को इतना और भेज दिया, हमने इतने रुपए का खर्चा कर दिया और मेरे पास at the end closing balance इतना बच गया। ध्यान से देखिएगा, मैं यहां पर मार्क करता हूं वन टू थ्री और फोर, वन टू थ्री और फोर। या तो मैं सिर्फ एक्सपेंस की फिगर दिखा दूं, सुनते जाना, मेरे पास ऑप्शन क्या है, आइदर शो थ्री और वन टू एंड फोर। मैं क्या करूंगा, या तो मैं वन टू और फोर दिखा दूं ब्रांच अकाउंट के अंदर, मैं कहूंगा इतना ओपनिंग बैलेंस था, जब लिखोगे टू बैलेंस ब्रॉड डाउन उसमें पेटी कैश का बैलेंस लिख दो, क्रेडिट साइड पर बाय बैलेंस कैरिड डाउन जब लिखोगे तो closing balance of petty cash लिख दो और बता दो कि इतना अमाउंट हमें एचओ से आया, सीधी सी बात है। या फिर आप क्या करो, सिर्फ और सिर्फ एक्सपेंस दिखा दो कि इतने रुपए का एक्सपेंस किया, दोनों का नेट इफेक्ट तो सेम ही आएगा जैसे आप कैश में करते हो। मैंने ब्रांच अकाउंट में जब यहां पर लिखा, <clears throat> हमने कहा ये इतना ओपनिंग बैलेंस ऑफ कैश है, इतना एचओ ने भेजा और इतना मेरे पास क्लोजिंग कैश बचा है। इसका मतलब क्या है, मान लो अगर मैं कहता हूं मेरे पास एक लाख रुपए का ओपनिंग था, दस लाख एचओ ने भेजे, इसके अंदर डाल देता हूं, एक लाख ओपनिंग था, दस लाख एचओ ने भेजा, टोटल होगा ग्यारह लाख, और दो लाख का मेरे पास जो है कैश क्लोजिंग में बचा हुआ है। इसका मतलब खर्चा कितना हुआ, नाइन लाख रुपए का। जब आप ट्रेडिंग पीएनएल बनाते हो आप डेबिट में लिखते हो खर्चा नाइन लाख, हमने यहां बाकी की तीन आइटम लिख दी तो ऑटोमेटिक क्या हो गया, एक लाख प्लस दस लाख माइनस दो लाख, तो क्या हो रहा है इसका नेट इफेक्ट नाइन लाख रुपए। तो वही चीज तो आप करते हो, इसका इफेक्ट क्या हो रहा है, 9 लाख डेबिट ही तो हो रहा है, और यही काम आप ट्रेडिंग पी एंड एल में करते हो। तो सेम टू सेम चीज मैं आपको पेटी कैश के लिए बता रहा हूं, या तो सिर्फ 3 शो कर दो कि कितना रुपए का खर्चा हुआ, या फिर पूरा 1 2 एंड 4 शो करो। अब समझ कैसे आएगा कि मैं 1 2 4 शो करूं कि 3? Do this if question provides the opening and closing balance of petty cash. अगर क्वेश्चन आपको ओपनिंग बैलेंसेस के बारे में बता रहा है तो बेस्ट है कि यही करो, अदरवाइज सिर्फ खर्चा आप अलग से दिखा दीजिए, नेट इफेक्ट सेम आएगा, नेट इफेक्ट सेम आएगा। तो हम क्या कह रहे हैं, ब्रांच अकाउंट के अंदर एक ऑप्शन तो क्या हो गई, सिर्फ 3 दिखा दो कि भाई इतना खर्चा हो गया, या फिर क्या करो ब्रांच अकाउंट के अंदर 1 2 और 4 दिखा दो, नेट इंपैक्ट तो सेम ही आएगा, नेट इंपैक्ट तो सेम ही आएगा, जैसे मर्जी कर सकते हैं। पेटी कैश के लिए लिख लीजिए इसे। आपका मन कर रहा हो तो मैं आपको रफ में फिगर्स लिखकर दिखा देता हूं। मान लो ओपनिंग बैलेंस था मेरा 500 रुपए, एचओ ने 4000 और भेजे, 3000 का खर्चा हो गया और बच गए 1500 रुपए। या तो मैंने कहा सिर्फ आप ये 3000 दिखा दो, रफ में लिखकर दिखा रहा हूं, या तो सिर्फ ये 3000 दिखा दो, या फिर क्या करो आप कह दो 500 रुपए ओपनिंग, 4000 एचओ से मिला और 1500 रहेगा क्लोजिंग में। इसका नेट इफेक्ट निकालना, डेबिट साइड पर कितना है 4500, क्रेडिट साइड पर 1500, तो नेट डेबिट कितना हो रहा है भाई 3000 ही हो रहा है। तो जिस तरह मर्जी शो करो answer is going to be absolutely same, लेकिन प्रेफरेबली ओपनिंग क्लोजिंग और एचओ ने कितना भेजा वो दिखाएं अगर आपको क्वेश्चन ओपनिंग क्लोजिंग दे रहा है। इसे मैं रब कर देता हूं, ठीक है। उसके बाद आ रहा है हमारे पास एक मीमो कैश अकाउंट। ये तभी बनाना जब क्वेश्चन में बहुत सारी आइटम्स हो करने के लिए और रेमिटेंस सीधे सीधे ना निकल रही हो। हमने कहा इतना ओपनिंग बैलेंस हो गया। मीमो कैश में क्या आएगा बेसिकली कि आपका पैसे का मूवमेंट डेबिट साइड पर जहां जहां से आया और क्रेडिट साइड पर जहां जहां पैसा गया। बैलेंस पड़ा था ओपनिंग, कैश सेल से आ गया, डेटर से आ गया, कोई बीआर ड्रॉ किया था उसकी डिस्काउंटिंग हो गई, कोई एसेट का सेल हो गया, कोई इंश्योरेंस कंपनी से पैसा आ गया, या फिर एचओ से आपको पैसा मिला खर्चों के लिए। अब आपका पैसा गया कहां कहां, ये ऑब्वियस सी बात है आपने खर्चे कर दिए तो पैसा कम हो गया।
रेमिटेंस टू एचओ कर दिया, वहां चला गया, और आपके पास अंत में बच गया इतना क्लोजिंग बैलेंस। तो यूजुअली हम ये अकाउंट बनाएंगे रेमिटेंस टू एचओ निकालने के लिए, रेमिटेंस टू एचओ निकालने के लिए जब आपके पास बहुत सारी फिगर्स होंगी, ठीक है ना, अदरवाइज इसको नहीं बनाना है। एक क्वेश्चन होगा जहां पर बनाना होगा मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। ये मैंने आपको सिखाया, इस पेज पे लिख देते हैं logic of profit from branch account. ये रफ था, मैं अपने लिए लिख रहा हूं। Logic of profit from branch account की ब्रांच अकाउंट से प्रॉफिट कैसे आ सकता है, अगर हमें ये ना समझ आए तो मैंने उसके लिए करा दिया। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बतानी है। सबसे पहला पॉइंट आ रहा है फॉर एबनॉर्मल लॉस। जब आप ट्रेडिंग एंड पी एंड एल करते हैं, एग्जाम्पल ले लें, मैंने एक एग्जाम्पल बनाया हुआ है अपने लिए, ठीक है। एबनॉर्मल लॉस है मान लीजिए बीस हजार रुपए का, और इंश्योरेंस क्लेम मिला है आपको थर्टीन थाउजेंड रुपए का, ठीक है। जब आप trading P and L account बनाते हो, देखिएगा, जब आप लोग trading and P and L account बनाते हो तो क्या करते हो, यहां लिखते हो टू परचेजेस, या तो यहां से एबनॉर्मल लॉस माइनस कर लेते हो, या फिर ऑल्टरनेटिवली आप क्या करते हो, क्रेडिट साइड पर लिख लेते हो by abnormal loss gross figure, क्योंकि इतने रुपए से तो हमारा स्टॉक कम हो ही गया, तो जितना सामान मैंने परचेज किया था उसमें से इतना लॉस हो गया, मतलब it is not available for sale, neither it is in closing stock, ठीक है ना। इन दोनों में से एक, एनी वन ऑफ टू। उसके बाद आपका क्या होता है, यहां पर ये आपका ट्रेडिंग अकाउंट खत्म हो गया, फिर आपका पी एंड एल स्टार्ट होता है। आप पी एंड एल में वापस से लिखते हो टू एबनॉर्मल लॉस, यहां पर नेट लॉस डालते हो, to abnormal loss net loss डालते हो। जैसे हमारे इस केस में मैंने एग्जांपल में क्या बनाया, बीस हजार का लॉस हुआ, तेरह हजार का क्लेम मिल गया, तो नेट लॉस कितना हो भाई, सात हजार का। तो आप यहां पर लिखोगे सेवन थाउजेंड, और ये कैसे आया, बीस हजार का लॉस था, तेरह हजार का इंश्योरेंस क्लेम मिल गया, तो सात हजार रुपए का मेरा नेट लॉस है। जबकि मैंने, आप नोट करने का समय मिल जाएगा, समझ लीजिए पहले, मैंने जब ब्रांच अकाउंट की बात की, क्या मैंने आपको कहीं पर भी लॉस के बारे में लिखने के लिए बोला? नहीं। नॉर्मल लॉस तो आता ही नहीं कहीं पर, उसको तो छोड़ दो, एबनॉर्मल लॉस की बात कर रहे हैं। ट्रेडिंग पी एंड एल में एबनॉर्मल लॉस लिखा हमने, लेकिन ब्रांच में नहीं लिखा। मैंने ब्रांच में आपको क्या सिखाया कि जब आप यहां पर लिखोगे बाय रेमिटेंस टू एचओ, तो उसके अंदर क्या डालना, सेल, सॉरी सॉरी मैंने उसके अंदर क्या बताया था, क्या लिखना, प्रोसीड्स फ्रॉम इंश्योरेंस कंपनी। और हमारे इस एग्जांपल में प्रोसीड कितनी है, थर्टीन थाउजेंड रुपी। अगर आप यहां देखो, आपने सात हजार डेबिट किया, बीस हजार क्रेडिट किया, तो इसका नेट इंपैक्ट क्या है?
नेट इफेक्ट क्या है इसका? थर्टीन थाउजेंड क्रेडिट, और हमने भी जो यहां पर किया, क्या किया, थर्टीन थाउजेंड क्रेडिट। तो सिर्फ लिखने का फर्क है, चीज वही हो रही है, but we are writing down in the branch account in a different manner. और अगर किसी को लग रहा हो सर आपने ना सर मीमो स्टॉक अकाउंट में लिखा था, बेटा उसका नाम क्या है, वो स्टॉक अकाउंट है, उसमें स्टॉक की पूरी मूवमेंट दिखानी है, वहां पर ऑब्वियस सी बात है नॉर्मल लॉस आएगा ही आएगा। लेकिन जब हम प्रॉफिट लॉस निकालते हैं वहां पर नॉर्मल लॉस पार्ट प्ले नहीं करता। ये सेम प्रिंसिपल हमारा कॉस्ट अकाउंटिंग में भी चलता है क्योंकि वो अनअवॉइडेबल है। इसे नोट कर लीजिए अब नॉर्मल लॉस वाली चीज को। चलिए जी, एक और पॉइंट सिखाना है मैंने आपको, बहुत अच्छा पॉइंट है, उसको सिखाने के लिए मैं ठीक है सेकंड के अंदर ए पॉइंट बना रहा हूं। पहले A, goods returned by branch to HO. HO ने गुड्स वापस किए, सॉरी ब्रांच ने गुड्स वापस किए एचओ को, तो हम क्या करेंगे देखिएगा ध्यान से, मैं दो अकाउंट से थ्रू सिखाऊंगा, ब्रांच अकाउंट, डेटर्स अकाउंट। जब ब्रांच ने एचओ को वापस भेजे तो कौन से अकाउंट में एंट्री आएगी? ऑब्वियस सी बात है सिर्फ और सिर्फ इस अकाउंट में एंट्री आएगी, डेटर अकाउंट में नहीं आएगी, क्योंकि डेटर का कोई लेना देना ही नहीं है। ब्रांच ने एचओ को वापस किया तो हम कहां लिखेंगे, यहां पर लिख देंगे। मैं ऐसे करता हूं, यहां ऐसे डाल देता हूं टिक और क्रॉस। ब्रांच अकाउंट में लिखेंगे by goods return to HO, debtor account में कुछ नहीं आने वाला। B point, goods returned by debtors, जिसको सेल्स रिटर्न बोलते हैं, जिसको सेल्स रिटर्न बोलते हैं। किसने सेल किया था? ब्रांच ने। किसको? डेटर को। तो डेटर ने वापस कर दिया। तो हम कह रहे हैं भैया एक है ब्रांच अकाउंट।
और एक है debtors account. We have to see कि कौन से अकाउंट में आएगा। कुछ बच्चों को लग रहा होगा यार इतनी छोटी चीज सर क्यों बता रहे हैं, लेकिन बतानी आवश्यक है, कुछ पर्पस है। तो इस बार डेटर्स ने वापस किया तो सेल रिटर्न आ जाएगी, जबकि ब्रांच अकाउंट में कुछ नहीं आएगा। ब्रांच में मेनली रिलेशन किसका आता है, एचओ और ब्रांच का, तो यहाँ पर एचओ इन्वॉल्व ही नहीं है, तो ब्रांच अकाउंट में कुछ भी नहीं आएगा। डेटर किसका था, ब्रांच का, तो डेटर अकाउंट में सेल्स रिटर्न आ जाएगा। बड़ी सिंपल सी बात है। तो ए और बी पॉइंट में तो कोई दिक्कत आती नहीं है, ए और बी पॉइंट में कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत आएगी पॉइंट सी में। Goods returned by debtors, goods returned by debtors directly to HO, ये चक्कर पड़ गया जी। मान लीजिए ऐसा हो सकता है, लेट्स से चंडीगढ़ में किसी ने सामान खरीदा मेरी ब्रांच से और वो बंदा पुणे में आ गया किसी काम से और कुछ चीज में प्रॉब्लम नजर आई तो उसने हेड ऑफिस पुणे में वापस कर दिया। जैसे आज की डेट में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल ब्रांड्स जो होते हैं, या नेशनल की बात कर लेता हूं। मान लीजिए आप शॉपिंग मॉल गए, कहीं घूमने गए हुए थे, लेट्स से आप बेंगलोर गए हुए थे, आपको बेंगलोर में चीज पसंद आ गई, आपने वहां से वॉच खरीद ली, आपने वहां से लेट्स से फॉसिल का एक वॉच खरीद लिया, और आप रहते कहां पर हो, मुंबई में। आप घूमने गए थे बेंगलोर, वहां से चीज लिया, मुंबई वापस आ गए, चीज खराब हो गई, आप कहते मैं तो वापस करूंगा। मुंबई में भी ऑब्वियसली इतने सारे मॉल हैं, वहां पर भी फॉसिल की घड़ियां बिकती हैं, तो आपने जाकर वहां पर घड़ी वापस कर दी। Is it possible? Yes it is possible. You need not go to Bangalore once again. यही तो फायदा हो गया आज की डेट में। तो ये वाली सिचुएशन ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है, it is very much possible. हमें इसका अकाउंटिंग इंपैक्ट समझना है। कहता goods return by debtors directly to HO. जब भी, जब भी डेटर्स और एचओ के बीच में कोई ट्रांजैक्शन होगी तो आपने उसको रूट करना एज्यूम करते हुए कि बीच में ब्रांच भी है, डायरेक्ट ट्रांजैक्शन नहीं। अकाउंटेंसी पर्पस के लिए मैं क्या बोलूंगा, डेटर्स ने वापस किया एचओ को, डेट, डेटर्स ने वापस किया एचओ को, लेकिन हम बीच में ब्रांच को प्री सपोज कर रहे हैं कि पहले डेटर से ब्रांच तक गया और फिर ब्रांच से एचओ तक गया, क्योंकि नॉर्मल रूट तो यही होता है, डेटर से ब्रांच, ब्रांच से एचओ। अगर डेटर ने एचओ को वापस कर भी दिया तो भी हम यही मानेंगे कि बीच में ब्रांच है। तो हम इसकी दो भाग में एंट्री करेंगे, पहले इस भाग की एंट्री करेंगे और फिर इस भाग की। इसको मान लेंगे कि भैया तुम हो ट्रांजैक्शन वन, डेटर्स टू ब्रांच वाली ट्रांजैक्शन को कहेंगे तुम हो ट्रांजैक्शन वन, और ये है ट्रांजैक्शन टू, मतलब हमारी इस ट्रांजैक्शन के दो पार्ट हो गए। So when we prepare the branch account and when we prepare the debtor account, both accounts shall get hit. Branch account, debtors account. जब डेटर अकाउंट में करोगे तो ट्रांजैक्शन वन की एंट्री हुई कि डेटर ने ब्रांच को वापस किया तो यहां पर आ गया, ये हमने फर्स्ट वाले पार्ट की एंट्री करी। और जब ब्रांच एचओ को वापस करेगी तो ब्रांच कहेगी by goods return to HO, तो सेकंड पार्ट की एंट्री ये हो रही है। ठीक है जी। कभी भी डेटर्स और एचओ के बीच में डायरेक्ट ट्रांजैक्शन होगी तो हम हमेशा ब्रांच के कनेक्शन के बिना उसका एंट्री पास करेंगे ही नहीं, बीच में ब्रांच को प्री सपोज करेंगे ही करेंगे। यहां तक लिख लीजिए। ठीक है, काफी सारे पॉइंट्स हो गए, almost all the points of the debtors method are clear. Next lecture में मिलेंगे तो सीधा ताबड़तोड़ हमला करेंगे प्रश्नों के ऊपर, ठीक है ना। तो आज का कार्यक्रम यहीं पर समाप्त करते हैं, अगली कक्षा में मिलेंगे। जितना करवाया है प्लीज इसको पढ़ाना, अगर इसको नहीं पढ़ा तो नेक्स्ट लेक्चर में फिर समझ में नहीं आएगा। होमवर्क तो कोई है नहीं, एटलीस्ट इतना काम कर सकते हैं, जितना लिखा है उसको विद लॉजिक सारा पढ़ के आना अच्छे से। क्या होता है ब्रांच अकाउंट डिपार्टमेंट से क्यों डिफरेंट, और मेनली कॉन्सेप्ट नंबर टू के अंदर जितने अकाउंट्स बनाए, क्या क्या डेबिट क्या क्या क्रेडिट है, आराम से ध्यान से देखना। और बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे जो मैं लिखवाता हूँ नोट नहीं करते, फिर एग्जाम के समय पर जब क्लासेस के व्यूज वगैरह खत्म हो गए फिर उन्हें याद आता है, तब तक व्यूज भी खत्म हो गए, फिर मेरे को भेजते हैं मैसेज सर इसका मतलब क्या था। तो this thing should not happen. जो चीज मैं लिख रहा हूँ सारी लिखनी है। और कई बार ऐसा भी होगा जो चीज मैं आपको लग रहा है कि यार ये चीज अगर मैं लिख लूं एज अ स्टूडेंट आपको लगता है तो मुझे याद रहेगा, तो वो वाली चीज भी आप स्क्रीन को पॉज करके आराम से सारी चीज लिख सकते हैं, अपनी लैंग्वेज में वहां पर लिख लो, हिंदी में लिखो, पंजाबी में लिखो, जैसे मर्जी लिखो, लिख लो, सो that revision के समय आपको वो चीज याद आ जाए। चलिए बाय बाय।